जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपके अपने परिवार रोज futurerojgar में। कल हम लोगों ने क्या समझा था क्लास के बारे में, मतलब प्रीवियस ईयर में क्या क्या आया तो उसके बारे में बेसिक सारा एनालिसिस पे हम लोगों ने वीडियो कल बनाया था। आज का हम लोगों का टॉपिक रहेगा उसी से थोड़ा आगे बढ़ेंगे आज, यानी टॉपिक रहेगा हमारा उसी इंग्लिश में, उसका समझेंगे बेसिक इन्फॉर्मेशन ऑफ इंग्लिश। यानी कल इसको थोड़ा समझा था, अब उसके बारे में थोड़ा जानेंगे आखिर में इंग्लिश है क्या, कैसे इससे सारी चीज़ें निकल निकल के आती हैं चीज़ों का, वो चीज़ आज हम लोग समझेंगे। जैसे आज हम लोग पढ़ना है बेसिक इंफॉर्मेशन ऑफ इंग्लिश। क्या पढ़ना है? बेसिक इंफॉर्मेशन ऑफ इंग्लिश। देखो इसमें आज हम लोग पढ़ना है इंग्लिश। इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश क्या होती है? हमारी लैंग्वेज होती है। क्या होती है? लैंग्वेज, ना कि सब्जेक्ट। इंग्लिश क्या होती है दोस्तों? लैंग्वेज, ना कि सब्जेक्ट। इस लैंग्वेज को समझने के लिए, इस लैंग्वेज को समझने के लिए हमें 26 लेटर्स की ज़रूरत पड़ती है। किसकी? 26 लेटर्स की ज़रूरत पड़ती है, जिसको कहा जाता है अल्फ़ाबेट। क्या कहते हैं? अल्फ़ाबेट। देखते हैं फिर, मैंने बोला इंग्लिश, इंग्लिश क्या है? एक लैंग्वेज है, ना कि सब्जेक्ट। इस लैंग्वेज को समझने के लिए हमें किसकी? 26 लेटर की जरूरत पड़ती है, जिसको हम क्या कहते हैं? अल्फ़ाबेट कहते हैं। अल्फा अल्फ़ाबेट को डिवाइड किया जाता है टू पार्ट्स में। अगर फर्स्ट पार्ट की बात करें तो इसको कहते हैं वॉवल्स, और वॉवल्स हमारे कौन-कौन से होते हैं? ए, ई, आई, ओ और यू। सेकेंड पार्ट की अगर बात की जाए तो हमारा होता है कॉन्सोनेंट। क्या होता है? कॉन्सोनेंट। कॉन्सोनेंट्स की बात करें तो इनको छोड़ के जो सारे वर्ड्स होते हैं वो क्या होते हैं? कॉन्सोनेंट्स होते हैं। जैसे बी, सी, डी, एफ, है ना, ये सारे वर्ड क्या होते हैं? कॉन्सोनेंट्स होते हैं। अब क्या होता है, वोवेल और कॉन्सोनेंट से मिलकर क्या बनता है? हमारा वर्ड बनता है। क्या बनता है? वर्ड। आखिर में ये वर्ड क्या होता है इसको समझना है। फिर एक बार समझ लेते हैं। हम लोग पढ़ रहे हैं बेसिक इंफॉर्मेशन ऑफ इंग्लिश, यानी इंग्लिश हमारी क्या है? एक लैंग्वेज है, ना कि सब्जेक्ट है। इसको समझने के लिए हमें क्या 26 लेटर की जरूरत पड़ती है। इसको क्या कहते हैं? अल्फ़ाबेट कहते हैं। अल्फ़ाबेट को टू पार्ट में डिवाइड किया जाता है, vowel and consonant. Vowel and consonant से मिलकर क्या बनता है? वर्ड बनता है। अब वर्ड क्या होता है इसको समझ लेते हैं। अगर वर्ड की बात करें तो आ मीनिंग, आ मीनिंगफुल यूनिट।
A meaningful unit of a letter, a meaningful unit of a letter with complete, complete sense या मीनिंग कह सकते हैं, विद कंप्लीट सेंस या मीनिंग, है ना। देखो कि क्या है आखिर में वर्ड कहते किसे कहते हैं। जैसे मैंने एक वर्ड ले लिया पी ई एन, तो पेन का मतलब होता है दोस्तों, पेन का मतलब क्या होता है, पेन मीन्स होता है कलम। सबसे पहले ये देख लेते हैं क्या ये वर्ड है, तो क्या वोवेल और कॉन्सोनेंट से मिलकर ये वर्ड बनता है? बिल्कुल। तो पी क्या है, एक कॉन्सोनेंट है, ई क्या है, वॉवल्स है, और एन क्या है, कॉन्सोनेंट है। तो इससे मिलकर क्या बन गया, एक वर्ड बन गया। इसका मतलब क्या निकलता है, यानी कलम। अगर इसको मैं ऐसे लिख दूं एन ई पी, मैं आपसे पूछूं कि इसका मतलब क्या है, तो आप जवाब देंगे सर इसका तो मतलब ही नहीं पता। लेकिन मैं बोलूं क्या ये वर्ड है, तो आप कहोगे सर ये वर्ड है। आप कहोगे बिल्कुल वर्ड है, क्योंकि वोवेल और कॉन्सोनेंट से मिलकर बन रहा है। देखो कॉन्सोनेंट, वोवेल्स और कॉन्सोनेंट, इससे मिलकर क्या बनता है, वर्ड बनता है। आगे डेफिनेशन की बात करते हैं। मैंने इसको बोल दिया कि ये वर्ड नहीं है, हो गया ये, फिर तो ये ऐसी, मतलब वो हो गया कि या तो इसकी डेफिनेशन गलत है। अब देखो डेफिनेशन की बात समझते हैं। इसमें कहा गया था meaningful unit of a letter, यानी कि ऐसा विथ लेटर कंप्लीट सेंस, जिसका क्या हो, एक कंप्लीट मतलब हो, यानी एक ऐसी इकाई जिसका क्या होना चाहिए, कंप्लीट अर्थ होना चाहिए। तो क्या इसका कोई अर्थ होता है? आप कहोगे नहीं, इसीलिए ये क्या नहीं है, वर्ड नहीं है। ठीक है, यहाँ तक समझ में आया? आगे बढ़ा जाए, चलो एक बार देख लेते हैं। हम लोग क्या समझ रहे थे, बेसिक इंफॉर्मेशन ऑफ इंग्लिश, यानी इंग्लिश, इंग्लिश क्या है, लैंग्वेज है, ना कि सब्जेक्ट है। यानी कि उस लैंग्वेज को समझने के लिए हमें क्या 26 लेटर की जरूरत पड़ती है, जिसको हम कहते हैं अल्फ़ाबेट। अल्फ़ाबेट को टू पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, वोवेल्स और कॉन्सोनेंट। वोवेल्स और कॉन्सोनेंट से मिलकर क्या बनता है, हमारा वर्ड बनता है। वर्ड को हम कहते हैं meaningful unit of a letter with complete sense या मीनिंग। तो यहाँ तक आपने समझ लिया। इसके बाद बढ़ा जाता है आगे। अब बात करते हैं सेंटेंस किसे कहते हैं, सेंटेंस किसे कहा जाता है। तो सेंटेंस की अगर बात आती है तो कहते हैं आ Group, a group of, a group of a word या वर्ड्स, आपको sir words, a group of a words with complete meaning, complete meaning, ठीक है। मैंने कहा सेंटेंस किसे कहा जाता है, आपको a group of a word words with complete meaning या सेंस। देखिए कैसे, अभी मैंने पढ़ाया था, जो पीछे पढ़ाने का मकसद क्या था, वो तो कक्षा एक दो वाली बात हो गई कि वो हमने कक्षा पाँच में पढ़ लिया था, लेकिन यहाँ भी उसका मतलब है। यानी कि देखो जैसे ये दे रखा है वर्ड, क्या दे रखा है, वर्ड। अगर हम लोग वर्ड नहीं जानेंगे तो क्या सेंटेंस जान पाएंगे? तो इंग्लिश में क्या होता है, हर एक चीज़ लिंक होती है ना। तो देखते हैं, जैसे मैंने एक सेंटेंस लिखा, जैसे Ram was going to market, Ram was going to market. सबसे पहले इसको देख लेते हैं क्या ये सेंटेंस है। ये डेफिनेशन की बात समझ लेते हैं, आखिर में डेफिनेशन में लिखा तो लिखा क्या गया, इसका मतलब क्या है। ग्रुप का मतलब आप जानते हो कि समूह होता है, वर्ड्स का मतलब क्या होता है, शब्दों, यानी शब्दों के समूह को क्या कहा जाता है, सेंटेंस कहा जाता है। वो चीज़ समझते हैं। देखो जैसे मैंने कहा कि राम एक वर्ड है, आप बोलोगे सर वर्ड है, चलो ये एक वर्ड हो गया। ये क्या वर्ड है, आपको सर बिल्कुल है, ये भी हमारा वर्ड है, ऐसे करके ये भी हमारा वर्ड है, ये भी क्या है, वर्ड है, है ना। तो इनसे इनसे मिलकर क्या बनता है, तो इसी को तो कहा गया था आ ग्रुप ऑफ अ वर्ड्स, इसी को तो कहा गया सेंटेंस। क्या कहा गया, सेंटेंस कहा गया। आप कहोगे सर यहां तक तो आपने समझा दिया, a group of a words, समझ गए, अ ग्रुप ऑफ अ वर्ड्स तक तो आपने समझा दिया। इसी को क्या कहा गया, सेंटेंस कहा गया। देखो वर्ड वर्ड मिलकर क्या बनते हैं, सेंटेंस बन जाता है। आगे बात करी जाए, जैसे एक सेंटेंस लिख रहे सेकंड, मैंने लिख दिया टू मार्केट गोइंग राम वाज। अब मैंने आपसे पूछ लिया क्या ये सेंटेंस है, आपने कहा सर अगर डेफिनेशन की बात करी जाए अ ग्रुप ऑफ अ वर्ड्स, तो सर ये ग्रुप ऑफ अ वर्ड्स लिखा हुआ है, यानी कि इसे एक सेंटेंस है। लेकिन मैंने इसको क्या बोल दिया, ये एक सेंटेंस नहीं है। अब आप कहोगे ये तो अजीब बात हो गई। तो देखते हैं क्या है। यहां से एक चीज निकल के आती है, एक होता है सेंटेंस का अरेंजमेंट। क्या होता है, अरेंजमेंट ऑफ सेंटेंस।
जैसे हमने बात की कि एक सेंटेंस नहीं है, क्यों नहीं है उसको आप समझते हैं। अरेंजमेंट ऑफ सेंटेंस की बात करें तो इसी को दोस्त कहा जाता है स्ट्रक्चर। क्या कहते हैं? स्ट्रक्चर कहते हैं। अगर स्ट्रक्चर की बात करें तो सेंटेंस में सबसे पहले आता है सब्जेक्ट, इसके बाद क्या आता है? वर्ब आता है। अगर वर्ब की बात करें तो दो भागों में इसको बांटा जाता है, हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब। हेल्पिंग वर्ब को हम क्या लिखेंगे? एस बी, और मेन वर्ब को क्या लिखेंगे? एम बी। ठीक है, तो सब्जेक्ट आएगा, इसके बाद क्या आएगा? वर्ब आएगा, इसके बाद क्या आएगा दोस्त? ऑब्जेक्ट आएगा। बताओ सर ये है क्या जो आपने समझाया? अगर आपको सेंटेंस देखो, जो इसको अप्लाई करके देखते हैं जरा, तो राम क्या है यहाँ पर, जिस सेंटेंस को देखो राम क्या है, आपको कि सर ये सब्जेक्ट है तो इसको सब्जेक्ट लिख लिया जाए, इसको हटा देते हैं। ठीक है, ये देखो इसको क्या राम को सब्जेक्ट लिख लिया जाए? आप कहोगे सर बिल्कुल। Is are am was were, was were क्या है हमारा? हेल्पिंग वर्ब है। गोइंग का मतलब क्या होता है? ये मेन वर्ब है, जाना खाना पीना है ना। और टू मार्केट ये दोस्तों क्या है? हमारा ऑब्जेक्ट है। आइए दोस्तों इसको अप्लाई करते हैं जो हम लोगों ने समझा। देखो पहले क्या सब्जेक्ट आ रहा है? सर आ रहा है। इसके बाद हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब, तो यहाँ पर क्या आ रही है? हेल्पिंग वर्ब। इसके बाद आ रहा है मेन वर्ब, इसके बाद क्या आ रहा है? ऑब्जेक्ट। तो सर यहाँ से हम ये समझे कि जो सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है उसमें होता है सबसे पहले सब्जेक्ट, वर्ब में हेल्पिंग वर्ब या तो मेन वर्ब, इसके बाद क्या रहता है? ऑब्जेक्ट। तो इसको दोस्त कह दिया गया सेंटेंस। ठीक है, अब जरा इसको मैंने बोला था ये सेंटेंस नहीं है, तो इसको जरा अप्लाई करके देखें। टू मार्केट, ये तो ऑब्जेक्ट दे दिया, पहले क्या दे दिया? ऑब्जेक्ट। गोइंग ये मेन वर्ब दे दिया है ना, और राम सब्जेक्ट। यानी इसमें क्या इस सीक्वेंस को, यानी कि जो अरेंजमेंट ऑफ सेंटेंस होता है उस स्ट्रक्चर को ये फॉलो नहीं कर रहा है, इसीलिए इसको क्या नहीं कहा गया? सेंटेंस नहीं कहा गया। यही तो डेफिनेशन कहती है विद कंप्लीट सेंस। क्या होना चाहिए? विद कंप्लीट सेंस, यानी कि किसी भी सेंटेंस का कंप्लीट सेंस यानी सेंस होना चाहिए, मीनिंग होना चाहिए, उसी को हमने क्या कहा था? सेंटेंस कहा था। आगे बढ़ा जाए, यहां तक बात समझ में आई। चलो अब देखो बात करते हैं हम काइंड्स।